हेलो गाइस, वेलकम तो माइ यूट्यूब चानल, माइच बाइद दिक्षा तोड़े वी आर गोइंग तो नो अबाऊओ प्राइम और कमपोजिट नंबर्स तो लेट्स केट स्टाटेट प्राइम और कमपोजिट नंबर्स जानने के लिए आपको फैक्टर्स पता होने बहुत ज़रूरी है कि फैक्टर्स क्या होते हैं अगर आप नहीं जानते फैक्टर्स क्या होते हैं तो आई बटन में आपको इसका लिंक मिल जाएगा Prime Numbers which have only two factors Prime Numbers के only two ही factors होते है For example, 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19 वैसे तो Prime and Composite Numbers up to infinity तक जाते हैं बट इस वीडियो में हम only 20 तक के ही Prime and Composite Numbers देख रहे हैं अब factors के अलावा हम एक और तरीके से समझ सकते हैं कि Prime Numbers वो होते हैं जो only खुद की ही टेबल में आते हैं वो किसी और की टेबल में नहीं आते हैं तो आप जानते हैं 2 जो है वो only खुद की टेबल में आता है 1 के अलावा 2 और किसी की टेबल में नहीं आता 1 के टेबल में तो सारे ही Numbers आते हैं तो इससाब से हम बोल सकते हैं 2 जो है only खुद की ही टेबल में आता है 3 भी खुद की टेबल में आता है 5B, 7B, 11B इसी तरीके से मैंने यहां जितने भी numbers लिखे हैं up to 20 तक वो सारे ही numbers खुद की ही table में आते हैं और किसी की table में नहीं आते तो आप यहां एक चीज और notice कर रहे होंगे 2 is only even prime number यहां जितने भी पैने prime numbers लिखे हैं even up to infinity तब जितने भी prime numbers हैं वो सारे ही सारे odd होते हैं only 2 कुछ होड़के 2 ही only even prime number है बाकी सारे prime numbers odd होते हैं so let's come to the composite numbers which have more than 2 factors जिनके 2 से जादा factors होते हैं these are 4, 6, 8, 9, 10, 12, 14, 15, 16, 18, and 20 20 तक इतने सारे composite numbers होते हैं prime numbers कम होते हैं so हम यह कह सकते हैं कि composite numbers वो होते हैं जो खुद के अलावा और tables में भी आते हैं and this is a note disable thing which is one is neither prime nor composite one जो होता है वो ना ही prime होता है और ना ही composite होता है because one sabka factor होता है यह मैने बता रखा है I hope this would be helpful for you thanks for watching this video and share with your friends जो होता है